ये गाईस मैं हूँ मेगा इन वेलकम बैक टो आज चैनल तो आज को वीडियो है आप सब लोगों का फेवरेट वीडियो होने वाला है क्योंकि आज हम रियूज करने वाले हैं उतने पूराने शादी वाले लहने को जो कि सालों साल से वस्पैक होके हमारी अटैश्यों में पूरा जरू से देखना चलिए जल्दी से स्टाइट करते हैं आज का इंट्रस्टिंग वीडियो तो देखिए यह वह ब्यूटिफुल लहेंगा अनियन पिंक कलर का और इस पे हो रहा है यह पिंक सितारे और यह देखिए वैलवेट के पैच है कुंदन है बहुत हैवी काम है मोतियों का बड़े-बड़े कुंदन का काम है इसके उपर यहां महरून कुंदन है महरून गुल्डन वाइट कुंदन और मोती हैं चीड के मोती हैं बार बार एक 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 दम छुट-छुट से इतना है वी बॉडर है तो यह 12 साल पुरहने लेंगा है मेरी दीदिका उ वेडिग में पहना है तेस्चल पिंक शेल तो इसके फैमिले कलर अभी भी बहुत जादा ट्रेंड में है तो चलिए यह 12 साल पुराना लेंगा मैं चैरी करूंगी और दो तरीकी से आपको इसका रियूस बताऊंगे दो अलग-अलग तरीकी से तो आप देखना एक में इसक कुछ बनारसी चीजीं इसका मैं चारी क्या है उसके बनारसी बलोस और आन इसका बीड और धार सैंगगे और नियुक्त ब कर तो भाच पूल सी सज़ा है तो पर वन समय में चुश्ट कि रया आपताआ हूँ जो नारसी बोते हैं एक तो फर्सी जवे क्रीट किया है उसमें गोल्डन इसमें प्यारी सी जरी है, गोल्डन टैसल से बड़ी बड़ी दूर दूर लगी हुई और इसके साथ में मैंने एड़ करी है, टेमपल जूलरी, बोटनेक का मेरा ब्लाउस है, बोटनेक परी नेकलाइन है, और बस मैं ये दुपटाना शोल्डर पे और यहां साइड में अब पिन अप करूँगी, चिक है उसके बाद में ब्यूटिफल सी मेरी टैमपल जूलरी मैंने एड़ करी है, ये बहुत ही ज़ादा ट्रेंड में है, और अगर बनार सी साड़ी या फिर बनार सी लहंगा सूट के साथ में टैमपल जूलरी एड़ करते हो ना, तो आपक ये बैंगल बहुत ही ज़ादा ट्रेंड में है, मुझे परसनी बहुत ज़ादा पसंद आती है, डाक शेट्स में, तो ग्रीन बॉडर था, इसके मेने ग्रीन बैंगल पहनी हो, और आगे और पीछे इसमें पोल की वाली कंगन लगाए है, थोड़ा सा रिच लुक देने के और आप चाहतों आप पल्ला पिन अप कर सकते हो, या फिर फ्री पल्लू भी छोड़ सकते हो, या फिर फ्री पल्लू भी छोड़ सकते हो, and here is a full look guys, कोई भी नह कहेगा कि आपने 12 साल पुराना अपने शादी का ओर लेंगा पहना है, अगर आपके पास में असल लेंगा है, तो जरूर से आप उसे रियूस करिएगा, रिस्ट्राइल करिएगा इस तरीके से, कफी स्मार्ट लुक है, नेक्चल लुक होगा ना, वो थोड़ा से ट्राडिशनल होगा, बट अगर आपको स्मार्ट लुक क्रेट करना है, तो मैं इस लुक के साथ में जरूर से जाओंग और यह एक मोनोक्रूम लुक क्रेट हो गया, काफी जादा इसमें स्रेम और टाउल लगते हो, एक गम लिटे स्ट्रेंड भी है बनार सी, और अब यह नेक्स लुक है, यह है ट्रेडिशनल लुक जिन्हें यह कंप्रेइन रहती है, कि आप ट्रेडिशनल लुक बताओ, जिस यह मैंने एक साड़ी से लहंगा बनाया था, उसका मैं आपको लिंक पिन कर दोंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप देख लेना, उसका दुपट्टा है, इसको मैंने वाइट नैट लेके डाई कर वाया था, इसमें चुचुचुची सी बूटियां है, कुन्दन की च सब्सक्रिप्शन बॉक्स में, तो मेक शर आप चेक आउट कर लेना, यह देखिए, यह रहा एक ट्रडिशनल डिफरेंट लुक, बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा, कि आपने पुराने लहंगे को इस तरीके से रियूस किया है, तो अगर आपके पैसा लहंगा है, जरूर स से निकालिए, और आप अपनी चॉइस के अकॉरिंग कि आपको फर्स्ट स्मार्ट लुक चाहिए, या फिर सेकंड ट्रडिशनल लुक चाहिए, अच्छा ट्रडिशनल में भी ना, आप सर भी ढख सकते हो, और बिना सर ढखी भी लुक देख सकते हो, दोनों लुक बहुत ही प्यारे लग रहे हैं, और ग्रीन और पिंग कांबिनेशन भी बहुत ब्यूटिफूल लग रहा है, तो फटा फट से आप मुझे कमेंच करके बताइगे, आप ग्रीन और पिंग हार्ट देंगे, मुझे प्लीज, प्लीज, मैं आपके हार्ट का वेट करूँगी, कमेंच कर के बताना रेटिंग देना कि कौन से लुक को अपने कितना रेट दिया और अगर नए हो तो जल्दी-जल्दी से मेरे चैनल को सब्स्ट्राइब कर लो अपनी मेगा की फैमली को बहुत बड़ा होना लोग वीडियो को वायरल कर देना अपनी फैमली और फ्रेंड्स में शेयर क है ना तो उसे जल्दी से निकाल के और फटा-फट से अलग-अलग तरीके से स्ट्राइल करना अपना धिहान रखना बी ब्यूटिफुल और जल्दी ही मिलोंगी नए वीडियो में तब तक के लिए चेक के लिए लब यू आल बाग